आज की हमारी मूवी का नाम है अ लॉन्ग वीकेंड, जो रिलीज हुई थी 1978 में। मूवी की शुरुआत एक कपल से होती है जिसका नाम मर्सिया और पीटर है। वो दोनों ही छुट्टियों में जाने का प्लान करते हैं। मर्सिया का एक लवर है मार्क, जिससे वो फोन पर बात कर रही है। मार्क असल में उसी के पति पीटर का दोस्त है। मर्सिया मार्क के साथ टाइम स्पेंड करना चाहती है, लेकिन मजबूरी में उसे पीटर के साथ जाना पड़ रहा है। दोनों के रिश्ते में प्रॉब्लम चल रही है क्योंकि मर्सिया ने अभी अभी अबॉर्शन करवाया था और वो इसका जिम्मेदार पीटर को मानती है। लेकिन पीटर कहता है कि उसे तो बच्चे पसंद हैं, इनके बीच क्या झोल चल रहा है कुछ पता नहीं। और अपनी इसी झोल को समझने के लिए पीटर उसके साथ बीच पर छुट्टियां बिताना चाहता है। पीटर का एक डॉग है क्रिकेट। पीटर उसे भी अपने साथ ले जाना चाहता है, लेकिन मर्सिया को क्रिकेट बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन पीटर उसे साथ ले जाता है। मौसम काफी खराब था और रास्ते भर दोनों एक दूसरे से लड़ते हुए जा रहे थे। अगर इन दोनों के पास चाकू होता तो शायद अब तक ये एक दूसरे का काम तमाम कर चुके होते। पीटर एक जलती हुई सिगरेट बाहर फेंकता है जो सूखी घास पर जाकर गिर जाती है और घास में आग लग जाती है। मर्सिया सो जाती है, जिस वजह से पीटर को भी नींद आने लगती है और इस चक्कर में वो रास्ते में एक कंगारू को ठोक देता है, लेकिन पीटर उसे इग्नोर करके आगे बढ़ जाता है और उस रास्ते से जितनी भी गाड़ियां निकल रही थी उस कंगारू को रौंदते हुए आगे बढ़ रही थी। फिर वो एक गैस स्टेशन पर रुकता है। पीटर वहां के लोकल बंदों से उस बीच के बारे में पूछता है, लेकिन अचंभा है कि उस बीच के बारे में कोई कुछ नहीं जानता था। उधर एक ट्रक ड्राइवर जिसकी शक्ल हूबहू पीटर की जैसी थी, वो मर्सिया को घूरे जा रहा था और उसे देख मर्सिया भी दंग रह जाती है। खैर, वो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते हैं। उन्हें एक बोर्ड मिलता है जिसमें लिखा था कि ये जगह सेफ नहीं है, लेकिन दोनों खुद को चौधरी समझते हुए आगे बढ़ जाते हैं और फिर उनकी कार का टायर पंचर हो जाता है। पीटर की हालत खराब है क्योंकि जंगल में उसे जंगली जानवरों की आवाजें आ रही थी, जिस वजह से क्रिकेट भी डर रहा था। पंक्चर ठीक करने के बाद वो वापस से ड्राइव करने लगता है और उन्हें एक पेड़ पर एरो का साइन दिखता है। कई घंटों तक ड्राइव करने के बावजूद वो घूम फिर कर उसी साइन के पास आ जाते थे। मर्सिया कहती है कि उन्हें वापस जाकर होटल करना चाहिए, लेकिन पीटर पर तो बीच में स्विमिंग करने का भूत सवार था, इसीलिए वो रात को बीच जाने का ख्याल छोड़कर रात भर वहीं कार के अंदर रुकते हैं। और अगली सुबह जब मर्सिया जागती है वो बीच पर होते हैं। वहाँ पीटर एक पेड़ को काटने लगता है बिना किसी वजह के, और शिकार करना भी पीटर का शौक था। तभी मर्सिया की नज़र उसी साइन वाले पेड़ पर पड़ती है और सोचती है कि कल उन्हें ये बीच यहाँ क्यों नहीं दिखा। पीटर उसकी इस बात को सीरियसली नहीं लेता और स्विमिंग करने चला जाता है। मर्सिया को किसी का अंडा वहां मिलता है जिसे वो अपने पास रख लेती है। तभी उसकी नज़र समुंदर की तरफ जाती है और वो देखती है कि कोई चीज़ पीटर की तरफ तेजी से आ रही है। वो जोर जोर से चिल्लाकर पीटर को बाहर बुला लेती है, लेकिन फिर वो चीज़ वहां से गायब हो जाती है। मर्सिया बताती है कि कल रात उसने किसी बच्चे की रोने की आवाज़ सुनी, लेकिन पीटर कहता है कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं सुना।
और फिर हम देखते हैं कि उनके खाने के सामान में चींटियां रेंग रही हैं। मर्सिया उन पर स्प्रे कर देती है। उधर पीटर भी शिकार करके फुल एंजॉय कर रहा था। बियर की खाली बॉटल्स को उछाल कर वो निशाना लगा रहा था और सारा गंद बीच के आसपास और अंदर फेंक रहा था। फिर वो मर्सिया के करीब आने लगता है, लेकिन मर्सिया उसमें बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, जिस वजह से उनके बीच फिर से टेंशन हो जाती है। उसके बाद जब मर्सिया सो रही थी, उसे फिर से किसी बच्चे की रोने की आवाज़ आती है और जब वो बाहर आती है, उसे पानी के अंदर फिर से शार्क जैसी कोई चीज़ दिखाई देती है और इस बार पीटर भी उसे देख लेता है। बाहर आकर वो उस पर गोली चलाने लगता है, जिस वजह से वो मर जाती है। पीटर जब खाना खा रहा था, एक चील आकर उसे नोचने लगती है। मर्सिया को लगता है कि जो अंडा उसके पास है, शायद वो इसे चील का है और उसे लेने आई है, लेकिन वो उस अंडे को फोड़ देती है। मर्सिया वहां से वापस जाने की बात करती है, लेकिन पीटर कहीं नहीं जाने वाला, जिस वजह से वो खुद ही कार स्टार्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन उसे नहीं हो पाता क्योंकि पीटर ने कार की बैटरीज को फ्रीजर से जोड़ रखा है ताकि उसकी बियर ठंडी रहे। साथ में एक जानवर आकर उनका खाना खाने लगता है और पीटर उसके साथ मजे लेने का ट्राई करता है, लेकिन वो जानवर उसका हाथ काट लेता है और पीटर को समझ आ जाता है कि वापस चले जाने में ही भलाई है और वो कल वापस जाने का फैसला करता है, लेकिन सुबह होते ही उसका मूड फिर से बदल जाता है और वो वापस जाने से मना कर देता है। तभी मर्सिया की नज़र उसी चीज पर पड़ती है जिसे पीटर ने कल मार डाला था और वो एक सी काउ थी। उसके बाद वो बीच के दूसरी तरफ जाते हैं जहां पीटर ने एक वैन देखी थी, लेकिन वहां पहुंचकर उन्हें कोई भी वैन नहीं दिखती और एक बार फिर पीटर की गाड़ी के नीचे आकर एक स्कॉर्पियो की जान चली जाती है। एक बार फिर उन दोनों में लड़ाई होने लगती है और यहाँ हमें पता चलता है कि वो बच्चा शायद मार्क का था, इसलिए मर्सिया ने उसे मार दिया। फिर उस जगह उन्हें एक बच्चे का टी शर्ट मिलता है और वहाँ एक डॉग भी था। पीटर उस डॉग की हेल्प करना चाहता था, लेकिन वो उसे काटने की कोशिश करता है। उधर मर्सिया को फिर से किसी बच्चे की रोने की आवाज आ रही थी। परेशान होकर वो पानी में डूबने की कोशिश करती है, लेकिन पीटर उसे बचा लेता है। फिर उसे पानी के अंदर एक वैन मिलती है जिसके अंदर एक बच्ची मरी पड़ी थी। वो वापस जाकर पुलिस को सब कुछ बताने का फैसला करते हैं। तभी उनकी नज़र उस सी काउ पर पड़ती है जो सड़क का थोड़ी आगे आ गई थी, लेकिन वो तो मरी हुई है, वो कैसे चल सकती है। उधर क्रिकेट भी गायब हो जाती है और बिना उसके पीटर वापस नहीं जाने वाला। मर्सिया बताती है कि उसने क्रिकेट को मारकर दफना दिया है, लेकिन वो मजाक कर रही थी क्योंकि क्रिकेट तो जिंदा है। मर्सिया कार के अंदर है, लेकिन पीटर को लगता है कि उसे बैटरी स्विच करनी नहीं आती, लेकिन वो गलत था। मर्सिया तो पीटर को वहीं छोड़ कार लेकर फुर हो चुकी है और पीटर उसे देखता रह जाता है। बेचारा अब जाए तो जाए कैसे। उधर मर्सिया की कार के आगे एक बर्ड आ जाती है, जिस वजह से कार क्रैश हो जाती है। मर्सिया कार वहीं छोड़ पैदल भागने लगती है। वहां पीटर देखता है कि वो सी काउ उसके और करीब आ गई है। उसे दोबारा से शूट करता है और इस बार उसे भी किसी बच्चे के रोने की आवाजें आने लगती हैं। तभी एक बर्ड आकर मर्सिया की सैंडल पीटर के पास फेंक देती है। उसे लगता है कि मर्सिया मर चुकी है और वो रोने लगता है और फिर वो फायरिंग करना शुरू कर देता है बिना किसी वजह के। गोलियां खत्म हो जाती हैं और फिर वो अपने शिकार के लिए लाए गए भाले को उस आवाज की तरफ फेंकता है।
और फिर वो आवाज आना बंद हो जाती है। लेकिन सुबह हम उसे सन्नाटे में बैठा देखते हैं, क्योंकि जिसे उसने कल रात के अंधेरे में मार दिया था वो असल में मर्सिया थी। और फिर वो देखता है कि वही सी काउ सरक कर और आगे आ गई है। वो पेट्रोल छिड़क कर उसे जला देता है। फिर वो अपनी कार लेकर वहां से जाने लगता है, लेकिन बाहर जाने का रास्ता उसे नहीं मिल पाता और वो घूम फिर कर एक ही जगह आ जाता है, जिस वजह से उसकी कार कीचड़ में फंस जाती है और वो पैदल ही जाने लगता है, क्रिकेट को अकेला कार में बंद करके। अब जान पर आई है तो क्या क्रिकेट क्या बॉल्स। फाइनली पीटर सड़क तक आ जाता है और रास्ते में उसे एक ट्रक दिखता है जिसे वही ट्रक ड्राइवर चला रहा था। ट्रक के आगे एक बर्ड उड़ते हुए आती है और पीटर की उस ट्रक के आगे आने से मौत हो जाती है। मूवी का हो जाता है दी एंड। भैया मूवी का लॉजिक यही था कि अगर आप और हम प्रकृति यानी नेचर के साथ खिलवाड़ करेंगे तो वो आपकी कह कर लेगी। ये दोनों ही प्रकृति को काफी हल्के में ले रहे थे, जैसे कि अबॉर्शन, पशु पक्षियों को मारना, बीच पर गंद फैलाना। जिस प्रकृति ने हमें इतना सब कुछ दिया उसी की इज्जत नहीं करोगे तो अंत यही होगा। जिस तरह से पीटर ने पहले कैंगरू उसके बाद स्कॉर्पियन को अपनी कार से कुचला, उसी तरह अंत में उसे भी एक ट्रक ने अपने टायर्स के नीचे लाकर कुचल दिया। उसका अंत वैसा ही हुआ जैसे वो दूसरों के साथ करता आ रहा था। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।